तो मुबायल सर्केट में जो मॉस्पेट होते हैं वो इस तरह से देखें आपको सिंबोल तो वैसे ही दिखाई देंगे अब यहां पर देखें यह नीचे जा रहा है इसका मतलब अन्चनल में यह जादू कि यह ट्रांजिस्टर ज्यादा अच्छा है नहीं यह मॉस्पेट मे क्योंकि एक इस वोल्टे ट्राइवन सर्केट यह जैसे कि बता एक पावर्फुल सप्लाई के लिए बनाया जाता है और एक लुग करेंट सप्लाई के लिए बनाया जाता है हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद्के जिद्धी हुमार जिद है मेरा फिटूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर। So, Hi my YouTube family, कैसे आप सबी लोग एक छोटा सा वीडियो, एक छोटा सा इंपोर्टेंट वीडियो पर बहुत सारी नौलेज के साथ, बहुत सारे लोग कन्फ्यूज होते है, sir, transistor and MOSPET क्या होते है, sir, इन दोनों में क्या अंतर है, वीडियो के वल अंतर के लिए, एक चलो, कहते है न, sir, दो मेट में बतादो, sir, दो मेट में बतादो, तो मेरे वीडियो को लाइक और इस पर कमेंट जरूर करना है यार कैसा लग है वीडियो और आपका जो कंफ्यूजन था वो दूर हुआ कि नहीं हुआ और अभी मैं इसकी टेस्टिंग वर्टिंग सब कुछ लाने वाला हूं से लिए जूरे रेना चैनल से और सस्क्राइब कर करता हूं BJT जिसको हम Bipolar Jensen Transistor क्याते हैं और MOSPAT जिसको हम क्या कहते हैं याद होगा ना Metal Oxide सबसे पहले मैं बात करूंगा दोनों का लुक कैसे दिखते हैं सो आप देखेंगे कि जो ट्रांजिस्टर होते हैं वो कुछ इस तरीके से दिखाई देंगे जिसमें आपको नॉर्मल आपको यह तीन लैक जिसको इलिट्रोड बोलते हैं जिसमें बेस एमिटर और कलेक्टर बात करते हैं और आपको जो मॉस पैट होते हैं उसमें उपर मैटल की प्लेट भी दिखती है जैसे करें मैटल ऑक्साइड तो यह हीट सिंग की तरह काम करती है और यहां से और बीच वाले पिंसे कनेट होती है जो कि इसका ड्रेन होता है तो आप देखें उस अब सब पहला कि इस तरह से दिखने वाले जो डिष्वाइस व भी होंगे वो ट्रांजिस्ट यॡिए होंगे वी ज्यति और अगर मैं बात करूं अब इनके साके सिंबॉल से तो आये of सब सेभी हम बात करने हैं विव स्ब्स चिंपॉल आपको दोस्तों इसस तरह से देखने को मिल इस तरह का देखने को मिलेगा जहां पर आपको जो डायोड लगा हुआ है तो यह आपका पी टाइप कड़ा है इसको भी समझाने का में पास बहुत गजब का ट्रिक है और जिसको में एक वीडियो बनाने वालों कि मतलब सिर्ग सिर्ग कर दो सेकेंड में बता दो कि यह पी ट गिस्टर होगा दोस्तो और अगर सरकित सिंबोल में आप इस तरह का देखेंगे तो एक मौस्पएट होगा मौस्पेट में आप देखें बस एमिटर कलेक्टर नहीं होते उसमें होते हैं ड्रेंड गेट शोर्स शोर्स बीसे की यहां पर बेस करता है एक तरीकर से तो घर का गेट की खुलेगा तो ही इन आउट होगा तो यह सारी चीजे में आपको आगे भी समझाओंगा तो यहाँ पर आप देखिए तो एड डायोड नीचर की ओर जा रहा है आप देखिए अगर इसकी यह डायोड गेट की ओर खुला है तो इसका मतलब है यह एक N चनल है और अगर यह डायोड गेट की अपोजेट में जा रहा है तो इसका मतलब पी चनल है मैं फूसे कह रहा हूँ अगर आप इस टाइप का सर्कीट सिंबोल देखेंगे तो यह ट्रांजिस्टर का होगा आईए थोरह सा आप इसको समझते हैं एक एक को और सबसे पहले बात करते है By-Polar Transistor Jensen की जैसे कि आपने यहां पर देखे हैं कि यह समिकन्टर डिवाइस होते हैं और दो डायोट से मिलकशन को डवल डायोट भी कहा जाता है इसमें दो जन्सन अगर अगर मैं बात करूं यह इसके सिंबॉल मैंने बता दी है तीन इलोट्रोड होते हैं इसमें एमेटर बेस कलेक्टर इस तरह का यह आपका सिंबॉल इस इंडिफिकेशन यहां पर दिखाई देगा सर्केट सिंबॉल के साथ तो यहां पर देखे दोस्तों अलग अलग पड़िवासा है आग को गूगल कुछ और बताता है कोई और कुछ और बताता है अगर सबको मिला होगे तो एक ही पड़िवासा निकलेगी यह कहते है एक बाइपूलर जंसन ट्रांजिस्टर है तो बिसिकली एक करंट ड्राइवन स सिर्केट है जहां वोल्टेज को इंपोर्टेंट डिया है वहां मॉस्पैट का यूज किया गया है दोनों ही का काम अगर मैं बात करूए एंप्लिफाय मतलब सिग्लल की सत्यों को भराना जहां भी सिग्नल सो बढ़ाने है आपको तो पता ही ऑक्सिलेटर मतलब फिरक्वें अगर गूगल की पड़िवाशा पढ़ेंगे तो वह भी सेम यही कहेगा कि बाइपूलर जंसन ट्राजिस्टर है थी थर्मिनल सेमिकंटर्ट डिवाइज कंसिस्ट अप्टू पी एंड जंसन वीचार एवल टू एंप्लिफाय और मेग्निफाय सिग्नल सो यह एंप्लिफा जहां इंपर्टेंट है वहां में मौस पैट को सो आप देखिए थी टर्मिनल है और अब आगे बढ़ते हैं अब यहीं चीज हम बात करेंगे मैटल ऑक्साइड सेमिकंटर्टर डिवाइस की अगर फील मैडल ऑक्साइड सेमिकंटर्टर फील एफेट ट्रांजिस्टर की ब मिल रहा है अब बात करते हैं मौस पैड तो अगर इसकी एक कुछ पड़िवासा बता हूं तो यहां बेडिया हुआ हुआ है मेटल ऑक्साइड सेमिकंटर्टर फील एफेट ट्रांजिस्टर इसको आप इसको आप इसको भी भूल सते हैं अगर मौस पैड को बात करें जाए तो यह भी एक तीन डर्मिनल को जोड़कर बनता है जासे गेट सोर्स और ड्रें मलब इसके अंदर गेट सोर्स और जो तें तीन तर्मिनल होते हैं और यह अगर बात करें जैड ग्रेंड इस कंट्रोल वाइदा वोल्टेश आप दा गेट टर्मिनल मलब आप देख रहे है रहे हैं मैं ड्रमिनल मतल पैठन के फकी कहा है मारे जो तौक्स पते तक दाक है मियुत रहे हैं यह वायब है में जहक 현 चीविए one सबसे नंबर वन अगर मैं बात करूंगा बहुत सारे हैं डेयर मैंनी डिफरेंस सबसे पहले तो भई यह मॉस्पट एक वुल्टेज कंट्रोल ड्राइवन शर्कित है तीनों यह तीनी टर्मिनल है उसमें बेस क्लेक्टर अमिटर है उसमें गेट और आपके ड्रेन और सोर्से हैं अगर मैं बात करूं यह तो यह सेम हो गया है और अगर डूचरे पर आइडल फॉर हाई पावर एप्लिकेशन वियरस बीजेटी आर मोड कॉमेंली यूजिन लो करेंट अप्लिकेशन मलब जहां पावरफुल एप्लिकेशन या पावरफुल एक प्रोजेट बना रहे है तो वहां पर मॉस्पैट यूज करते हैं और जहां लो करेंट बना रहे हैं वहां पर हम ट्रंजिस्टर कर सकते हैं बीजेटी बीडेपेंडन करेंटे इस बेस टर्मिनल वेईरस मॉस्पैड डिपेंडने वोल्टेज और अड्ट ओक्साइट इंस्लिकिड जैसे इन्होंने जो ट्रांजिस्टर होता है दोस्तों वो डिपेंड उसके जो मेन करेंड होता है वो करेंड डिपेंड होता है उसके बेस टर्मिनल पर है वैसे ही जो मॉस्पेड होता है उसका जो वोल्टेज डिपेंड होता है उसके गेट पर ठीक है और यहां पर लिखाओ मॉस्पेड स्ट करेगा पर confusion create करनी कि को जबब नहीं है मैं हुंना मैं है आपको confusion डूड करूँगा और आए होग कि इस वीडियो से आपको बहुत सारा confusion डूड भी हो गया होगा सवागर मैं बात करूं बोड मॉस्पड अब बी जटिर यूनिख मतलब वो कहे रहे हैं इन दोनों के खुद के बहुत सारे अलग-अलग फायदे हैं बड़ अगर दोनों के ही कुछ नुकसान भी हैं और कुछ और एडवांटेज भी है एंफॉर्चुनली वी कर नोट हम यह नहीं हम यह नहीं कह सकते कि कौन सा बैस्ट है अगर बोलूंगा व और एक वोल्टेट रावन सर्केट है जैसे कि बता एक पावर्फुल सप्लाई के लिए बनाया जाता है और एक लो करेंट सप्लाई के लिए बनाया जाता है अब देखेंगे कि वैं चूजिन विचिज यूज इन दप्रोजेट वन मस्ट कंसिडर मैनी डिफरेंट फैक्ट चाहते हैं देखें दोस्तों एक वीडियो में तो इस सारे प्रस नहीं बता सकता बड़ एक चीज़ बता रहो इस इंक्लूड पावर लिवर जैसे आप बाद चाहिए प्यावर लेवल होगा ड्राइव वोल्टेज की आप विल्टेज कैसे ड्राइव कराना चाहते है एफि बहुत सारी तीन अलग भी होंगी और विच वन इस बैटर के अगर मैं बात करूंगा सो मॉस्पेट इस यूजली मोर इफिसेंट वह पावर सप्लाय में मोर इफिसेंट है इन बैक्टरी पावर डिवाइस जहां पर लोड वैरिवल हो मतलब एक पावर सप्लाय आप यूज वाध करते हैं जहां पर पावर लिमीटेट मनलब एक ऐसी अब्यडकरेट को लगेशा होगा वह पर शयोंग जया प्र जलाने के जनले हम यहां पर उसका यूज करते हैं अगर मैं मुबाइल सर्केट की बात करूँ दोस्तों तो मुबाइल सर्केट में जो मॉस्पेट होते हैं वह इस तरह से देखे आपको सिंबोल तो वैसे दिखाए देंगे अब यहां पर देखे यह नीचे जा रहा है इसका मतलब तो यह चैनल का मॉस्पेट लगा है और इस पी चैनल का काम जैसे कि यहां पर यह नोई तो आपका जो भी ड्रेंद भी meant को से चंड मीनित में मैं जा दूएंब दो समझा दूंगा एटली की मौसपेट और ट्रांजिस्टर में क्या अंतर है अब आपके ठाट किलियर हो गए ना एक वोल्ट्रे ड्राइवन सर्केट है और एक है करेंट ड्राइवन सर्केट एक पावर्फुल सर्केट में लगा जाता है और जहां में प्रेडिक्टिवल को इसे चेली कुम के चैनल को और साथ में अगर आपको इसे चेली कॉम करते हैं तो हमें कॉल किजै एक सुनेर ही भविस्ट के लिए क्लिये क्योंके हम छिप लेवल है आपको लेते सूचा नहीं धेलगे और वह सारी चीजे मिलिदे तो कॉल लगाई है आज ही इसा टेलीकॉम में और जोड़िये हम से थेंकियू बड़ी माच अभी तक कोई यूटूब में नहीं बताया होगा जिटा नाया यार होगा क्या नाय मिर्तां अंतोस्त है अब यास कहा करने वाले है पर स्क्रांब करने कल लाँ पॅँश्य को फोर नहीं यागवार वाईब गैष्यक्ट नहीं बाइद अधर । कर जसे दो कि वसे नब मॿ दो दूए जए छिए है, और धो दो, कि अ दो, कि लिए खिस ये खएल दुस्टिक, कंवे है